दोस्तों, आप सबको होली महापर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करेंगे जो हमारी युति है, कॉम्बिनेशन ऑफ प्लैनेट्स है, उसके हिसाब से हम होलिका दहन पर क्या उपाय कैसे करें। इस वर्ष दोस्तों होली का जो हमारा त्योहार है वह चंद्र ग्रहण पर हो रहा है। इस समय में चंद्रमा केतु के साथ वर्गो राशि में रहेंगे और सूर्य जो है वह राहु के साथ मीन राशि में है। तो सूर्य और चंद्रमा दोनों ही 180 डिग्री पर हैं एक दूसरे से और यह पूर्णिमा तिथि है, तो इस समय पूर्णिमा जो है वह चंद्र ग्रहण में घटित हो रही है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें क्या ध्यान रखना होगा कि जिनके भी पत्री में सूर्य के साथ राहु है तो आप जो राहु, दोस्तों जो कोकोनट है उसके ऊपर जो ब्राउन कलर का छिलका होता है, आप उस छिलके को ही ले लें, पूरा नारियल ना लेकर के सिर्फ छिलके को ही ले लें दोस्तों, और उसको आपने होलिका में जब दहन होगा होलिका, उस समय आप उसमें डाल देंगे और राहु ग्रह की शांति के लिए अपने मन में भावना करेंगे और ओम नरसिंहाय नमः का मंत्र जप करते रहेंगे या पूर्णिमाय नमः या नमः शिवाय, ये मंत्र आप मन में करते रहेंगे। अगर दोस्तों आपका जो है चंद्रमा के साथ राहु है तो उस समय में दोस्तों आपको पूर्णिमा के दिन में जो है आपको नारियल जो है जल में प्रवाह कर देना चाहिए। अब अगर शनि के साथ राहु या केतु हैं तब आप क्या करेंगे, काले जो तिल होते हैं दोस्तों वह लेकर के, अगर राहु है साथ में तो खाली काले तिल लेंगे मुट्ठी भर, जैसा आपकी मुट्ठी में आ जाए, या आपके घर में किसी बच्चे के उसमें है तो उसकी मुट्ठी से आप ले लें और किसी पेपर में ले लें और उस समय होली दहन के समय आपने वह तिल डाल देने हैं। शनि के साथ अगर राहु है, अगर शनि के साथ केतु है किसी की पत्रिका में और कोई व्यक्ति डिप्रेशन में है तो उस समय में आप काले सफेद दोनों ही प्रकार के तिल लेकर के मिक्स करके वह आप एक मुट्ठी ले लेंगे जो इंसान पीड़ित है, जो परेशानी में है, और वह आपने होली दहन में डालने हैं। अब दोस्तों बात रही कि जिनका जो है केतु है, केतु अगर माना गुरु ग्रह के साथ में है तो आपने दोस्तों क्या करने हैं, तीन केले लेकर के जल में प्रवाह कर देने हैं। केतु अगर शुक्र ग्रह के साथ में है तो दोस्तों कोई भी तीन फल लेकर के आप, जो कि थोड़े से हल्के से खट्टे हों, मौसमी ले सकते हैं, संतरा ले सकते हैं, माल्टा ले सकते हैं, इस तरह के जो दोस्तों फल हैं वे तीन फल लेकर के वह आप जल में प्रवाहित करेंगे। अब दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इस समय में आपके घर परिवार में किसी के घर में जो बेबी हो, बेबी के लिए चाहते हैं तो मान्यता करते हैं, मन में इच्छा है, तो आप 27 फल लेकर के किसी भी धर्म स्थान में, दुर्गा जी के स्थान में अर्पित करें तो बहुत सुंदर लाभ होगा।
और दोस्तों जो नरसिम्हाय नमः इसका मंत्र जप कर लें, नमः शिवाय कर लें। विष्णु जी के अवतार हैं नरसिंह जी, तो इसलिए जो है हर ग्रह की शांति के लिए इस समय में विष्णु स्वरूप को मन में रखते हुए नरसिंह महाराज का जो है आप मंत्र जप कर लें, 108 बार कर लें, बहुत सुंदर उसका लाभ होगा। आप दोस्तों अगर किसी का केतु जो है वह शनि के साथ में है, तब आपने क्या करना है, जो काले तिल होते हैं उनको आप लेकर के जल प्रवाह कर देंगे। पहले से देख लें कि जहां के आपके पास अब जल की धारा हो, जो बहता हुआ जल हो। अब अगर नहीं है आपके घर के पास तो क्या करेंगे दोस्तों, तब आप काले तिल जो है किसी बड़े पीपल का पेड़ हो, बड़ का पेड़ हो या जो आग का पौधा होता है उसके पौधे के नीचे आप काले तिल डाल देंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों हम ये छोटे-छोटे सुंदर उपाय करके इसका हम इस त्योहार का सदुपयोग करें, सुंदरता से लाभ पाएं, खुद भी ECO-FRIENDLY रंगों का प्रयोग करें और लोगों को भी लगाएं। आप सबको बहुत-बहुत शुभकामनाएं।